Travelling in snow में आप सभी का स्वागत है। काफ़ी सारे क्वेश्चनों के बाद एक जो ज़रूरी क्वेश्चन था जिस पे हमने सोचा कि वीडियो बनाएं, वो ये था कि hand bag और चेकिंग बैग में क्या डिफरेंस होता है और हमें इन सब की पैकिंग कैसे कैसे करनी चाहिए। तो मैंने कंप्लीट वीडियो तो पहले बनाई है, पर फिर भी जिन लोगों का यही सवाल होता है कि बैग के लिए कि सामान कैसे पैक करें और इन दोनों में क्या अंतर होता है, तो hand bag वह होता है जो आप flight के अंदर ले जा सकते हैं, जिसका वेट वैसे तो वेरी करता है, लेकिन 7 kg तक अलाउड होता है आपको flight के अंदर hand bag में सामान ले जाना। इसमें भी आपको मैं बता चुका हूँ बड़ी कंप्लीट वीडियो में क्या क्या डाल सकते हैं, क्या क्या नहीं डाल सकते हैं। गन, कोई भी केमिकल, कोई भी ऐसी चीज़ जिससे कि नुकसान हो सके, पेचकस वगैरह आप इसमें नहीं डाल सकते हैं, नॉर्मल चीज़ें। क्योंकि कुल मिला के आप ये सोच लीजिए, ऐसे इंस्ट्रूमेंट, ऐसी चीज़ें की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है बताने के लिए लिस्ट। तो सिंपल ये है कि आप किसी को जान माल का ख़तरा ना पहुंचा सकें या flight को कुछ ऐसा ना कर सकें जिससे कि flight में कोई नुकसान हो, ऐसी चीज़ें अलाउड नहीं होती हैं। ये हाँ, पावर बैंक आप ले जा सकते हैं, लेकिन पावर बैंक आप जो है लगेज बैग में नहीं डालेंगे अपने, जो नहीं चेकिंग बैग होता है उसमें नहीं डाल सकते हैं, क्योंकि उसमें भी कुछ कंडीशंस होती हैं। हर सामान ले जाना आपको अलाउड नहीं होता है। केमिकल हो गया, सिलेंडर हो गया, कोई भी पॉइजन हो गया, ये सब चीज़ें आपको चेकिंग बैग में भी अलाउड नहीं होती हैं। तो इसके लिए आपको हमने लिस्ट पूरी कंप्लीट वीडियो बना रखी है, उसमें हमने सारा बता रखा है, आप वहाँ से आके देख सकते हैं। फिर भी अगर आप flight पे ट्रैवल कर रहे हैं और आपको समझ नहीं आ रही है कि ये ले जा सकते हैं नहीं ले सकते हैं, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, हम वहाँ पे आपको रिप्लाई कर देंगे कि हाँ ये ले जाना अलाउड है या नहीं अलाउड है, तो उससे काम चल जाएगा। सारी लिस्ट बताने बैठेंगे तो बहुत लंबा टाइम लग जाएगा इसमें। तो ये hand bag होता है। Hand bag में आप छोटा मोटा सामान अपना जो भी लैपटॉप हो गया, पावर बैंक हो गया, ये ले जा सकते हैं अपना आराम से और flight में अपना यूज़ कर सकते हैं इसको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो सिर्फ ये है कि 7 kg तक आप ले जा सकते हैं एक बैग में। दूसरा होता है कि आपका जो चेकिंग बैग होता है उसमें कितना वेट होता है, तो flight to flight very करता है, कईयों का 15 किलो होता है, कईयों का 17 किलो भी होता है। तो वैसे नॉर्मल flight का सभी का 15 kg होता है, आप 15 kg तक उसको पैक कर लें, वहाँ पे आपका वेट होगा। और इसमें काफ़ी सारे सवाल ये भी आते हैं कि अगर वेट बढ़ गया बैग का तो हम क्या करेंगे उस टाइम पे। तो कुछ नहीं करना है आपको, अगर वेट बढ़ गया और आपके बैग में वेट है तो 200-300 पर kg के हिसाब से चार्ज लगते हैं, वो आप देख लीजिए, वो चार्ज लगेंगे और उसको चार्ज पे करके आपका बैग अंदर चला जाएगा। लेकिन आप flight में जाने के बाद ये बात का विशेष ध्यान रखिएगा, कोई भी सामान ऐसा ना डालें जो आप flight में बैठ जाएं फिर आपको याद आए कि मेरा वो इंपॉर्टेंट चीज़ तो मेरे चेकिंग बैग में चली गई है, वो आपको नहीं मिलेगा। वो फिर जब आपकी flight जहाँ पे लैंड होगी वहीं पे आप उस बैग को ले सकते हैं और उसका यूज़ कर सकते हैं। तो hand bag 7 kg और जो आपका चेकिंग बैग है 15 kg तक सामान। और इसके बारे में देखो सारा लंबा बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि जो भी आपकी कन्फ्यूज़न हो इस वीडियो को देखने के बाद कि क्या ले जा सकते हैं क्या नहीं ले जा सकते हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम आपको फटाफट रिप्लाई करेंगे। या flight से जुड़ी कोई भी जानकारी हो तो उसके बारे में आप आपको फटाफट इस पर रिप्लाई कर देंगे। Thank you.